महाराश्ट्र के इतिहास में पहली बार वारकरी भक्तों पर चली लाठियां पूने में वारकरी भक्तों पर पुलिस ने किया लाठी चार्ज मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंधरपुर जा रहे भक्त आलंदी के श्रीक्षेत्र मंदिर में एक समारोह के लिए पहुँचे थे मंदिर में प्रवेश के दौरान उनकी पुलिस से बहस हो गई फिर पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया ये पहला मौका है जब राज्ज में वारकरी भक्तों पर लाठी चार्ज हुआ है खबर है कि पुलिस भक्तों को मंदिर में जाने से रोक रही थी पुलिस का कहना है कि मंदिर परिसर में सिर्फ 75 भक्तों को प्रवेश देने की अनुमती थी इसके बाद भी करीब 400 भक्त वहां पहुँचे थे और परिसर में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे उन्हें नियंतरित करने के लिए पुलिस ने हलका बल प्रयोग किया विपक्ष ने इस मुद्दे पर ग्रिह मंत्री देवेंद्र फड़नवीस और मुख्य मंत्री एकनात शिंदे का इस्तीफा मांगा है संजय राउत ने ट्विटर पर लिखा हिंदुत्व सरकार का ढोंग उजागर हो गया नकाब उतर गया ये लोग औरंगजेब की तुलना में अलग नहीं है मुगलों का महाराष्ट्र में पुनरजन्म हुआ है इस घटना की महाराष्ट्र समेत पूरे देश में निंदा हो रही है